प्यारे साथियों नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है CHAITANYA STUDY में। और दोस्तों कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण UP BOARD का जो सिलेबस है वो लगभग 30% तक कम कर दिया गया है। तो इन वीडियोस में मैं आपको ये बता रहा हूँ कि जो 30% सिलेबस कम किया गया है वह कौन सा है और जो बचा हुआ 70% सिलेबस है वह कौन सा है। ठीक है, ये बात आप अच्छे से जानते हैं कि UP BOARD की जो लिखित परीक्षा होती है कक्षा 10 की, तो वह 70 अंकों की होती है और 30 अंकों का जो है उनका आंतरिक मूल्यांकन होता है। तो दोस्तों जो आपका 30% सिलेबस है जो कि कम कर दिया गया है वो ये है विज्ञान विषय का, जो आपके अध्याय हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। धातु एवं अधातु चैप्टर से आपके इसके गुणधर्म और आयनिक यौगिकों का निर्माण तथा गुणधर्म, ये सब चीज़ें आपकी हटा दी गई हैं। अगला बताया है तत्वों का आवर्ती वर्गीकरण, यानी कि तत्वों के वर्गीकरण के प्रारंभिक प्रयास, डोबेराइनर के त्रिक और न्यूलैंड का अष्टक नियम, ये आपका हटा दिया गया है। आगे कहा है इन्होंने जंतुओं तथा पौधों में नियंत्रण एवं समन्वय। ठीक है, एक चैप्टर है आपका बायोलॉजी का, इसमें आपका दिशिक गति, पादप हार्मोनों का परिचय, जंतुओं में नियंत्रण एवं समन्वय, तंत्रिका तंत्र, ऐच्छिक पेशियां तथा अनैच्छिक पेशियां आदि, और प्रतिवर्ती क्रिया, रासायनिक समन्वय, जंतुओं में हार्मोन, ये सब चीज़ें आपकी हटा दी गई हैं। प्राकृतिक संसाधन की अगर हम बात करें तो आपकी ऊर्जा के स्रोत यानी कि बायोगैस, ये भी चीज़ जो है आपके सिलेबस से हटा दी गई है। ठीक है, आगे है हमारा पर्यावरण। हमारा पर्यावरण में आपका पारितंत्र और ओजोन परत का अपचयन, ये सब चीज़ें आपकी हटा दी गई हैं। अब हम आते हैं भौतिक विज्ञान पर। भौतिक विज्ञान देखिए आपका आवर्धन और आपके लेंस की क्षमता और प्रकाश का प्रकीर्णन और दैनिक जीवन में अनुप्रयोग, आपका ये चैप्टर है, ये सब टॉपिक जो है हटा दिए गए हैं। विद्युत का प्रभाव की अगर हम बात करें तो दैनिक जीवन में उपयोग और दैनिक जीवन में इसका उपयोग, ये सब दोनों चीज़ें जो हैं आपकी हटा दी गई हैं। अगला एक चैप्टर आपको मिलेगा विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव, इसमें आपका दिष्ट धारा की तुलना में प्रत्यावर्ती धारा से लाभ और घरेलू विद्युत परिपथ, ये सब चीज़ें आपकी हटा दी गई हैं। दोस्तों ये जो मैंने आपको सिलेबस बताया ये 30% वाले सिलेबस में शामिल था। अब जो आपका 70% सिलेबस रह गया वो मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। ठीक है, उससे पहले आप ये जान लीजिए कि आपके जो चैप्टर हैं 5 इस तरीके से, वो आपके रासायनिक पदार्थ, प्रकृति एवं व्यवहार 20 अंकों का आएगा। ठीक है, जैव जगत आपका जो है ये 20 अंकों का आएगा। आपका जो अपवर्तन है ये 12 अंकों का आएगा और आपका जो विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव है ये 13 अंकों का आएगा और आपका जो प्राकृतिक संसाधन है ये आपका 5 अंकों का आएगा। टोटल आपके हो जाएंगे 70 मार्क्स और जो है 30 मार्क्स आपको मिलेंगे अपने प्रोजेक्ट कार्य पर। ठीक है, अब देखिए जो सिलेबस है 70% वो मैं आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ। सबसे पहले इकाई आप 1 पर पहुँचेंगे, इसमें आपको मिलेगा चैप्टर पहला रासायनिक अभिक्रियाएं। रासायनिक अभिक्रियाएं में आपको ये सब चीज़ें आपको पढ़नी है जो जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। दूसरे चैप्टर में आप देखेंगे अम्ल क्षार तथा लवण, तो अम्ल क्षार तथा लवण में आपको ये सब चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी और ये सब चीज़ें आपको अपनी तैयार करनी है। अगला चैप्टर है धातु एवं अधातु। यहाँ से आपको सक्रियता श्रेणी, धातु कर्म की आधारभूत विधियाँ, संक्षारण तथा उसका निवारण आदि चीज़ें पढ़नी है।
अगले चैप्टर में देखिए कार्बनिक यौगिक है। कार्बनिक यौगिकों में आपको ये सब चीज़ें पढ़नी है। अगला चैप्टर है तत्वों का आवर्त वर्गीकरण और वर्गीकरण की आवश्यकता, मेंडलीफ की आवर्त सारणी और आधुनिक आवर्त सारणी में गुणों में उन्नयन, संयोजकता, परमाणु क्रमांक, धात्विक तथा अधात्विक गुणधर्म, ये सब चीज़ें आपको पढ़नी है। हम अगर बात करें जैव जगत की तो यहाँ से आपको जैव प्रकार में सजीव, पौधों तथा जंतुओं में पोषण, श्वसन, परिवहन तथा उत्सर्जन की मूलभूत अवधारणा आदि चीज़ें पढ़नी है आपको। प्रजनन में आपको ये सब चीज़ें पढ़नी है आपको। अनुवांशिकता एवं जैव विकास, आपको ये चीज़ें पढ़नी है, यानी कि ये सब चीज़ें आपके सत्तर प्रतिशत सिलेबस में शामिल होती हैं, यानी कि आपकी ये सब चीज़ें नहीं हटाई गई हैं। तीसरी यूनिट पर अगर हम पहुँचे तो प्राकृतिक घटनाएँ, इसमें आपको क्या क्या पढ़ना है दोस्तों? इसमें आपको देखिए अपवर्तन, अपवर्तन के नियम, अपवर्तनांक, गोली लेंसों द्वारा अपवर्तन और गोली लेंस द्वारा प्रतिबिंब का बनना, लेंसों द्वारा प्रतिबिंब बनाने के नियम, लेंस सूत्र आदि। देखिए इसमें कहा गया कि व्युत्पत्ति आवश्यक नहीं, यानी आपका जो जो मतलब सूत्र होता है उसका निगमन आवश्यक नहीं है। ऐसे ही यहाँ पर कहा गया है दर्पण सूत्र, उसका निगमन नहीं आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। वक्र पृष्ठ और प्रकाश का परावर्तन इत्यादि चीज़ें आपको पढ़नी है। अगला एक चैप्टर है विद्युत का प्रभाव, और विद्युत के प्रभाव से आपको विद्युत धारा, विभवांतर तथा विद्युत धारा, ओम का नियम, प्रतिरोध, प्रतिरोधकता और कारक जिन पर चालक का प्रतिरोध निर्भर करता है, और इनका श्रेणीक्रम संयोजन और समांतरीकरण संयोजन, और इसके अलावा विद्युत धारा का ऊष्मीय प्रभाव तथा बी पी आई तथा आर में अंतर संबंध इत्यादि चीज़ें आपको तैयार करनी है अपनी हाई स्कूल की बोर्ड परीक्षाओं के लिए। अब अगला चैप्टर आपको मिलेगा विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव, उसमें आपको ये सब चीज़ें आपको तैयार करनी है। अगला चैप्टर जो यूनिट है अगली, वो मिलेगी आपको प्राकृतिक संसाधन, और प्राकृतिक संसाधन में आप ऊर्जा के स्रोत पढ़ेंगे और हमारा पर्यावरण पढ़ेंगे और इसके अलावा पढ़ेंगे प्राकृतिक संसाधनों का प्रबंधन। इसके बाद आपको मिलेगा प्रयोगात्मक। प्रयोगात्मक में आपको तीन प्रयोग करने होंगे जो कि तीन तीन अंकों के होंगे, नौ अंक, और मौखिक कार्य में आपके मिलेंगे आपको तीन अंक और सत-, सत्रीय कार्य में आपको मिलेंगे तीन अंक। इस तरह से आगे बढ़ के आपको अपना प्रयोगात्मक कार्य करना है। प्रयोगात्मक कार्य आपका जो भी है इस तरीके से दे रखा है, ठीक है, कि अम्ल तथा क्षार के गुणों का अध्ययन करना है आपको, और एच सी एल तथा एन ओ एच के साथ एल एच को निम्न के साथ अभिक्रिया करके चेक करना है, ठीक है, इत्यादि इत्यादि। ये सब चीज़ें आपको विज्ञान विषय में जो है, जो भी आपका प्रयोगात्मक है वो सब चीज़ें आपको ये सब करना है, ठीक है। और जो आपका प्रोजेक्ट कार्य की सूची है वो आपको इस तरह से प्रोजेक्ट करना होगा, ये भी आपका पंद्रह अंकों का होगा, ठीक है। ये सब देख पा रहे हैं आप, ये आपका प्रोजेक्ट और प्रयोगात्मक कार्य है, ठीक है। अब जो है यहाँ से एक नई विषय शुरू होती है, उस विषय में हम आपको जानकारी अगले जो है वीडियो में देंगे। फिलहाल दोस्तों आप इस विज्ञान विषय के जो भी आपका पाठ्यक्रम है कितना हटा दिया गया है और कितना आपका सत्तर प्रतिशत सिलेबस में रह गया है, वो जानकारी मैंने आपको इस वीडियो में दी। कोई भी अगर आपको दिक्कत हो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, और मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, अपना ख्याल रखें, स्वच्छ रहें, स्वस्थ रहें, धन्यवाद।